यूक्रेन ने अमेरिकी सेने हत्यारों की बदूलत रूस को लंबे समय तक खुद पर हावी होने से रोके रखा और रूस पर ताब और तोड़ जबाबी हमले किये हाला कि अब जब यूक्रेन को पश्मी और नेटो सहयोगियों से मदद नहीं मिल पा रही है तब मौके का फायदा उठाते हुए रूस ने यूक्रेन पर हमले बढ़ा दिये हैं रूस अपने हमलों में चुन चुन कर उन अमेरिकी हत्यारों को निशाना बना रहा है जो अमेरिका ने यूक्रेन को युद्ध के लिए दिये थे हाली में रूस के डोनबास में यूक्रेनी मल्टिपल रॉकेट हिमार्स को नश्ट करने की खबरे सामने आई थी इस हमले की सबस्ट फुटेज भी सामने आई थी रूस ने जिस हिमार्स रॉकेट को निशाना बनाया उसे रूस के टॉर्नेडो एस के टककर का माना जाता है अब रूसी रक्षामंत्राले ने कहा है कि रूसी सेना ने रूस के डोनबास में अमेरिका दोवारा यूक्रेन को भेजे गए एक और M1 अब्राम्स टाइंग को नश्ट कर दिया है हाल के दिनों में रूस दोवारा नश्ट किया गया इस प्रकार का ये तीसरा वाहन है अधिकारियों ने कहा कि टाइंग को T-72B3 के चालक दल ने एक ही बार में नश्ट कर दिया अधिकारियों के मताबि यूक्रेन ने 460 सैनिकों के साथ ही एक अन्य टाइंग पैदल सेना से लड़ने वाले चार वाहन, दो बक्तर बंद और पाँच सामान्य वाहन और एक मोबाइल एर डिफेंस मिसाइल सिस्टम को भी खो दिया है रूस द्वारा अमेरिका निर्मिट टाइंग पर हमले का फुटेज भी शेयर किया गया है डोनबास मोचे पर अबराम स्टाइंग को पहनी बार फेबररी के अंत में देखा गया था इससे कुछ महीने पहले अमेरिकी अधिकारियों ने ऑक्टूबर में कहा था कि 2023 की शुरुवात में युक्रेन को दिये गए सभी 31 टाइंग देश में आ गया है अब दियुका के पास पहला अबराम स्टाइंग देखे जाने के तुरंद बाद रूसी रक्षा मंतराले ने कहा कि उन में से दो को दो अलग-अलग मुट भेडों में नश्ट कर दिया गया था कहा गया कि पहले को कामिकेज ड्रोन और एंटी टाइंग ग्रेनेट लांचर द्वारा मार गिरा गया था और दूसरे को नश्ट करने के लिए पहले उसे एंटी टाइंग प्रोजेक्टाइल द्वारा स्थिर किया गया और थिर एक सेनिट उपनी द्वारा समाप्त कर दिया उन्होंने ये भी कहा कि ये केवल कुछ समय तक ही चलेगा और जल्द ही वे टैंक भी जल जाएंगे पेस्कोर में ये भी कहा कि उन्हें यकीन है कि अगर युक्रेन को अमेरिकी F-16 लडाकों विमान मिलते हैं जो कि इस साल के अंद तक आ सकते हैं तो उन्हें भी रूसी सेना नश्ट कर देगी हाला कि युक्रेन को इस समय अमेरिकी मदद की सख्त जरूरत है लेकिन अमेरिका के रिपब्लिकन सांसुदों के विरोद के चल पे युक्रेन को मिलने वाला फंड रुका हुआ है इस फंड के रुकने से युक्रेन की हालत लगातार कमजोर हो रही है और बैक फुट पर है